एक अक्टूबर को जो एग्ज़ाम हुआ है उसी के आधार पर जहाँ जहाँ से क्वेश्चंस किए गए हैं इन सारे बुक से, ये सारे बुक आपको दिखाई दे रहे हैं, इन सारे बुक से मैंने उनको ढूंढा कहाँ कहाँ से क्वेश्चन किए गए हैं, उन्हीं सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक से मैं नए तरीके से और नए नए क्वेश्चंस को ऐड करके आपके लिए एक बेहतर क्लास बिहार पुलिस एडवांस क्लास शुरू कर चुका हूँ। जय हिंद दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल pathshala with KK में। इस वीडियो में मैं बात करूंगा दोस्तों कि बिहार पुलिस का एग्ज़ाम कब तक होगा और जो मेरे द्वारा क्लास चलाया जा रहा है वह कब से कब तक आपको मिलेगा, उसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा, इन सारी चीज़ों पर मैं आपसे बात करूंगा। तो सबसे पहले मैं बात कर लूँ कि बिहार पुलिस का जो एग्ज़ाम है वह कब तक होगा। तो देखिए, इसका अभी कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है, ये आपको भी पता है, लेकिन एक तरह से अनुमानित जो एग्ज़ाम तिथि है वह माना जा रहा है कि दिसंबर के महीने में होगा। तो मान के चलिए कि अभी आपके पास लगभग 50 से 60 दिवस का समय बचा है। तो 60 दिवस, जैसे पिछली बार हमने 50 दिवस 50 टॉपिक आप लोग को प्रोवाइड कराया था, तो उसी के तर्ज पर इस बार बिहार पुलिस का एडवांस क्लास मेरे द्वारा शुरू किया गया है। एडवांस क्लास में क्या-क्या आपको लाभ मिलने वाला है इस पर भी मैं चर्चा करूँ। देखिए दोस्तों, एक अक्टूबर को जो एग्ज़ाम हुआ है उसी के आधार पर जहाँ जहाँ से क्वेश्चंस किए गए हैं इन सारे बुक से, ये सारे बुक आपको दिखाई दे रहे हैं, इन सारे बुक से मैंने उनको ढूंढा कहाँ कहाँ से क्वेश्चन किए गए हैं, उन्हीं सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक से मैं नए तरीके से और नए नए क्वेश्चंस को ऐड करके आपके लिए एक बेहतर क्लास बिहार पुलिस advance class शुरू कर चुका हूं। यह क्लास शुरू हो चुका है दोस्तों। इसके इकोनॉमिक्स के तीन वीडियोस मिल चुके हैं आप लोग को। इकोनॉमिक्स पहले मैं समाप्त करा दूंगा, उसके बाद फिर मैं पॉलिटी कराऊंगा, फिर साइंस कराऊंगा, ऐसे ही करके ज्योग्राफी और फिर हिस्ट्री भी मैं समाप्त करा दूंगा। तो अगर अभी तक आप लोग बिहार पुलिस एडवांस क्लास से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस playlist का लिंक भी मैं दे दूंगा, बिहार पुलिस एडवांस क्लास का लिंक दे दूंगा। तो देखिए दोस्तों, अब समय बर्बाद नहीं करना है और मैं इसलिए क्लास लाया हूं दोस्तों कि इतनी सारे बुकें अब दो महीना में आप पढ़ नहीं पाएंगे, है ना। तो जहां से क्वेश्चंस आया है बिहार पुलिस के द्वारा, मैं एक आपको लाइव प्रूफ भी दिखा दे रहा हूं दोस्तों कि कहां से क्वेश्चंस आया है, आप स्वयं बताएंगे। आपको प्रूफ दिखा दे रहा हूं दोस्तों कि कौन सी बुक से क्वेश्चंस आए हैं। देखिए यहाँ पर आपको शायद देख, यहाँ पर आपको शायद स्पष्ट नहीं दिख रहा है, लेकिन मैं इसका जो पिक्चर है वह लगा दे रहा हूँ, आप देख लीजिएगा। तो जहाँ जहाँ से क्वेश्चंस पूछे गए हैं बिहार पुलिस के द्वारा, जिन जिन बुकों से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, मैं उस बुक से निचोड़ करके और आप लोगों के लिए जो है बिहार पुलिस एडवांस क्लास शुरू कर चुका हूँ। ताकि देखिए, इतना बुक आप पढ़ तो नहीं पाएंगे इतनी जल्दी, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को एक क्लास के माध्यम से लोग को प्रोवाइड करा दूंगा। तो आप लोग परेशान न होइए। अगर पिछली बार जो मेरे द्वारा चलाया गया था पचास दिवस पचास टॉपिक, उसको आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसको भी देख लीजिएगा, क्योंकि आपने देखा उससे भी बहुत अधिक मात्रा में क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। तो ये वाला क्लास जो एडवांस लेवल की चलेगी और बिहार पुलिस पचास दिवस पचास टॉपिक, ये दोनों को अगर आपने कर लिया तो ये मान के चलिए कि बिहार पुलिस में आपका सिलेक्शन तय है।
कोई नहीं रोकेगा। तो इन दोनों को आप अवश्य देख लें। और हाँ, इतना ही नहीं, आप टेलीग्राम से भी जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम में दो चैनल हमारे द्वारा बना दिया गया है। एक चैनल आपके डाउट को क्लियर करेगा, एक चैनल का नाम है pathshala with KK doubt class, ठीक है ना। और दूसरा चैनल है pathshala with KK, जिस पर आप प्रतिदिन क्विज देते हैं। तो अगर आप भी नए हैं, अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम से नहीं जुड़ा है तो जुड़ जाइए। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। और हाँ, परेशान अब मत होइए दोस्तों कि एग्जाम कब से होगा। मैंने स्पष्ट कर दिया है कि एग्जाम लगभग आपका दिसंबर में होगा। अब केवल और केवल फोकस करना है तो आपको अपनी तैयारी पर फोकस करना है। मैंने आपको प्रूफ के साथ दिखा दिया कि कहाँ से क्वेश्चंस आए हैं और क्यों इस बुक से मैं आपको करा रहा हूँ, है ना। क्यों मैं इस बुक से आपको करा रहा हूँ, क्यों करा रहा हूँ? क्योंकि बिहार पुलिस ने देखिए किस तरीके से क्वेश्चन पूछा एक अक्टूबर को, तो वे सारे क्वेश्चंस को मैंने देखा, आपने भी देखा वो सारा क्वेश्चन जो हमने अपने टेलीग्राम पर शेयर किया है आपको। अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा है उन क्वेश्चन को तो उन क्वेश्चंस को जरूर देख लीजिए। अब बहुत सारे लोग कहेंगे कि सर पिछली बार पूछा है वही थोड़ी पूछेगा, तो वही नहीं पूछेगा, लेकिन पैटर्न उसका वही होगा। और हम लोग इतना सब कुछ जानने के बाद भी अगर बिहार पुलिस के इस नए पैटर्न को फॉलो नहीं करते हैं, अपने मन से पुराने तरीके से पढ़ते हैं, तो कहीं ना कहीं हम लोग पीछे रह जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, पीछे नहीं रहना है इस बार। इस बार हर हाल में किसी भी तरीके से रिजल्ट को निकालना है, किसी भी तरीके से वर्दी को पाना है। तो वर्दी को पाने के लिए स्मार्ट तरीके से तैयारी करनी होगी। वो स्मार्ट तरीका क्या होने वाला है? वो स्मार्ट तरीका जो बिहार पुलिस पैटर्न यूज की है, उसी पैटर्न को हम लोग को अनलॉक करके और फिर उस पर अच्छे से पकड़ बनानी है, उस पर अच्छे से तैयारी करनी है। ये सब कैसे ये सब आप अकेले नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए आप लोग का साथ देने के लिए मैं आ चुका हूं इन सारे किताबों के साथ। मैंने दोस्तों बहुत रिसर्च किया कहाँ से क्वेश्चंस आए, आखिर बिहार पुलिस इतना जटिल क्वेश्चन लाई कहाँ से, है ना। तो सारे जब मैं खंगाला हूँ तो मुझे दिखा है कि नहीं, इन सारे बुकों से क्वेश्चंस आए हैं और अच्छे संख्या में क्वेश्चंस आए। फिलहाल मैं इसलिए इन बुक्स के बारे में आपको अच्छे से नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि देखिए अगर ये इतने सारे बुक आपको बताऊंगा तो आप इतना सारा बुक पढ़ नहीं पाएंगे इतने कम समय में और परेशान हो जाएंगे। तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, परेशान होंगे तो केवल KK sir होंगे, क्योंकि आप लोगों के लिए देखिए मैंने शुरुआत में ही ठाना है कि आप लोग को इस बार हर हाल में वर्दी दिला करके रहना है। तो देखिए अगर एक बंदा मेहनत करे और 50 लोगों को लाभ हो, 100 लोगों को लाभ हो, मैक्सिमम लोगों को लाभ हो, तो वो फायदा है ना। अब आप लोग सभी लोग इतने किताब में क्वेश्चन ढूंढने में समय लगाएंगे तो इतना समय नहीं है, आप लोगों का समय बहुत ही ज़्यादा बहुमूल्य है। तो आप लोग का जो एक क्वेश्चन छांटने वाला, ढूंढने वाला काम है, ये मैं कर देता हूँ। मैं इन सारे क्वेश्चन को पीडीएफ के माध्यम से आपको आपके पास तक पहुँचा दूंगा। आपको क्या करना है कि बस उसको पढ़ लेना है, उसको याद कर लेना है, यही तो करना है दोस्तों। अगर हम और आप मिल गए तो ये मान के चलिए कि आपका रिजल्ट होने से कोई नहीं रोकेगा, कोई नहीं रोकेगा। हमारे और आपके बीच में जो ये आयोग की दीवार है, दीवार के उस तरफ बिहार पुलिस की वर्दी रखी हुई है, उसको ग्रहण कर लेना है।
और है।
तो जल्दी जल्दी चैनल को ज्वाइन कर जाइए दोस्तों। अगर नए हैं और चाह रहे हैं कि एकदम इस बार हर हाल में वर्दी ले ही लें तो चैनल को ज्वाइन कर जाइएगा। हाँ, भूलिएगा मत, टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर जाइएगा। और अगर यूट्यूब पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा, क्योंकि मैं जब भी वीडियो बनाऊं तो नोटिफिकेशन जाए और आप बिना वक्त गवाए हुए उसको सबसे पहले देखें और अच्छे से तैयारी करें और अपना वर्दी पाने का सपना पूरा करें। इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।